Hello viewers, Zaika India ka YouTube channel पर हम आपके लिए लेकर आए हैं besan ke laddu ki recipe. तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। besan ke laddu को एक दानेदार सा टेक्सचर देने के लिए हम उसमें सूजी ऐड करेंगे। तो हमने एक चौथाई कप सूजी ली है। इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है। लगातार चलाते रहेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे तब तक रोस्ट करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। तो हमने मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक सूजी को अच्छे से रोस्ट कर लिया। अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। हमने पैन में से सूजी निकाल ली और उसी पैन में हमने एक कप देसी घी लिया है। घी अच्छे से गर्म हो चुका है तो हम इसमें ऐड कर देंगे दो कप बेसन। देखिए, हमने इस कप से मेज़र करके एक कप घी लिया और इसी कप से मेज़र करके हमने दो कप बेसन लिया है। और हमें बेसन को लो टू मीडियम फ्लेम पर घी में अच्छे से भूनते रहना है। इसे लगातार चलाते रहेंगे। अभी हमें बेसन की भुनाई करते हुए सिर्फ दस मिनट हुई है। आप देख सकते हैं कि इसने सारा घी एब्जॉर्ब कर लिया और इसमें थोड़ा गाढ़ापन आने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें एक टेबलस्पून घी और ऐड कर देंगे और लगातार चलाते हुए अभी भी हमें इसकी 20 से 25 मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से भुनाई करनी है। देखिए, आप इसे लगातार चलाते रहिएगा। अगर आपने इसे चलाना छोड़ दिया तो ये नीचे लग जाएगा। 10 से 12 मिनट के बाद हम इसमें जब एक टेबलस्पून घी और ऐड करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसका टेक्सचर थोड़ा सा लिक्विड ही होने लगा है और इसमें से घी भी रिलीज़ होने लगा है। तो अभी हमें इसकी तब तक भुनाई करनी है जब तक इसमें से बढ़िया सी खुशबू ना आने लगे और इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना होने लगे। तो इसे लगातार चलाते हुए हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर 20 मिनट के लिए अच्छे से भून लिया। आप देख सकते हैं कि ये अच्छा खासा लिक्विड ही हो चुका है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे सूजी, जिसको हमने पहले से रोस्ट करके रखा हुआ है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी भी हमें इसे लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए और भूनना है। क्योंकि हमने इसमें सूजी यानी कि रवा ऐड किया है तो लड्डू बहुत ही दानेदार बनेंगे। अगर आप यहाँ पर सूजी को स्किप करना चाहते हैं तो आप दानेदार बेसन का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने रेगुलर बेसन का इस्तेमाल किया है इसलिए थोड़ी सी सूजी ऐड कर दी।
तो लगातार चलाते हुए हमने इसे 30 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लिया है। आप देख सकते हैं कि इसका टेक्सचर कितना दानेदार है और अच्छा खासा इसका कलर चेंज हो चुका है। बेसन की जब भुनाई अच्छे से हो जाती है तो इसकी जो खुशबू है वो पूरे घर में महक उठती है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। देखिए, मैं आपको इसका टेक्सचर बताती हूँ कि कितना दानेदार इसका टेक्सचर हुआ है। जितनी अच्छे से बेसन की भुनाई करेंगे उतना ही इसका टेक्सचर दानेदार होगा और सूजी की वजह से इसे थोड़ी सी क्रंचीनेस मिलेगी। तो अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए, हमने इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसमें ऐड करने के लिए हमने यहाँ पर 1 कप चीनी ली है। इस चीनी को हम मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो इसका मेज़रमेंट कितना परफेक्ट है आपने देखा। 1 कप घी, 1 कप चीनी और 2 कप हमने बेसन लिया। अगर आपके पास मेज़रिंग कप ना हो तो आप किसी भी कटोरी को सेट करके मेज़र कर सकते हैं। तो हमने इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लिया है, लेकिन अभी ये थोड़ा गर्म है, यानी कि हमें इसे इतना गर्म रखना है कि जब हम इसमें उंगली डालकर देखें तो हमें महसूस हो कि ये गर्म है। इस बात का ध्यान रखना है कि जब उंगली डालेंगे तो हमें ये गर्म महसूस हो, हमारी उंगली जलने ना लगे। तो इस स्टेज पर हम इसमें जो हमने चीनी पीस कर रखी हुई है वो ऐड कर देंगे। साथ ही में फ्लेवर के लिए हाफ़ टी स्पून इलायची पाउडर भी ऐड कर देंगे और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर लड्डू का मिक्सचर कुछ ज़्यादा ही गर्म होगा और आपने इसमें चीनी ऐड कर दी तो चीनी इसमें मेल्ट हो जाएगी और इसे लड्डू का शेप नहीं मिलेगा। इसलिए मिक्सचर जब हल्का गर्म होगा तभी इसमें चीनी ऐड कीजिएगा। अब इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेकर इसे लड्डू का शेप दे देंगे। देखिए, इस स्टेज पर अगर आपके लड्डू नहीं बन रहे हैं, यानी कि लड्डू का शेप बिल्कुल सही नहीं आ रहा है, तो आप क्या कीजिएगा कि 2 से 3 टेबलस्पून जितने बेसन को अच्छे से रोस्ट कर लीजिएगा और रोस्ट करने के बाद इसमें ऐड कर दीजिएगा ताकि इसकी कंसिस्टेंसी लड्डू बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। तो इस तरह से हमने एक लड्डू बना लिया और बाकी के लड्डू भी हम इसी तरह से बनाएंगे। तो खाने के लिए तैयार है besan ke laddu. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं।